Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बात करेंगे फ्रेश एलोवेरा से किस तरह organic rooting harmone बनाया जाए और cutting को लगाने की सही तरीके क्या है, इस पर भी आज हम चर्चा करेंगे। तो चलिए बिना देर किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। organic rooting harmone बनाने के लिए हमें फ्रेश एलोवेरा की पत्तों की ज़रूरत पड़ेगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए मेरे पास ये एलोवेरा के plant है, तो इस पर इससे हमें एक पत्ते काट कर अलग करना होगा। तो ये देखिए मैंने एक पत्ते काट कर अलग कर लिया है। अब हम इसे स्मॉल पीसेस में कट करेंगे। इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में हम कट करेंगे इसे। ये देखिए मैंने पत्तों को जो स्मॉल पीसेस में कट कर लिया है। अब अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले साइड के इन कांटों को छीलकर अलग करेंगे और फिर हल्के हाथों से इसके ऊपर के छिलके को अलग करेंगे। फिर हल्के हाथों से इनके अंदर के जेल को अलग करके एक कंटेनर में इकट्ठा करेंगे। इसी तरह से हम सारे पीसेस से हम अंदर के जेल को निकाल कर कंटेनर में इकट्ठा करेंगे। अब हम क्या करेंगे, इस इकट्ठे किए गए जेल को हम अच्छी तरह से फेंटेंगे। इस तरह से अच्छी तरह से फेंटेंगे। तीन से लेके चार मिनट तक फेंटने के बाद हमें एक बहुत ही अच्छा प्योर इस तरह का थिक जेल मिलेगा। तो लीजिए हमारा organic rooting harmone बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए अब बात करते हैं cutting को किस तरह से लेना है। cutting को हमेशा पेंसिल के साइज़ के लें और लंबाई में कम से कम आठ से लेके दस इंच का लें और इस तरह से प्लेन करके नीचे की तरफ से ना काटे, क्योंकि यहाँ से ये भी ग्रो कर जाएगा करने को। ये यहाँ से देखिए स्किन के बीचों बीच से रूट्स डेवलप करता है, रूट्स ग्रो करता है। अगर आप इससे तरह 45 डिग्री के एंगल से इसे काटोगे तो देखिए यहाँ में रूट्स ग्रो करने की जगह ज़्यादा बन रही है। देखिए यहाँ के ये चारों तरफ से ये गोल करके आकार के रूट्स ग्रो करेंगे। तो यहाँ पे देखिए स्पेस यहाँ पे कम है रूट्स ग्रो करने का और यहाँ पे रूट्स ग्रो करने का स्पेस ज़्यादा है। तो हमें cutting को नीचे की तरफ से 45 डिग्री के एंगल से हमेशा काटना चाहिए। ये देखिए यहाँ से रूट्स ग्रो ज़्यादा करेगा। आप देखिए कंपेयर करके, तो रूट्स जितना ही जल्दी ग्रो करेगा उतना ही ऊपर में शूट्स भी जल्दी ग्रोथ होगा फ्रेंड्स। और ऊपर के सारे पत्तों को रिमूव कर देना है, नहीं तो क्या होगा कि ये अपने पत्तों को बचाने में सारा एनर्जी लगा देगा और रूट्स बनाने में एनर्जी ये कम लगा देगा, तो रूट्स डेवलप स्लोली होगा। तो ऊपर के सारे पत्तों को रिमूव कर देना है। इसके बाद हमने जो rooting harmone तैयार किया है उस पर हमें कटिंग्स को कम से कम डेढ़ से लेके दो घंटे तक इसी तरह से डिप करके रखना है। उसके बाद आप चाहो तो Garden सॉइल में या फिर सैंड में भी लगा सकते हो। इसी तरह से मैंने कुछ cutting लगा रखा है, देख दिखाती हूँ आपको।
ये देखिए, ये क्रोटोन के cutting है, ये बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा है। इसे लगाया हुआ आठ से लेकर दस दिन हो रहा है। इसके सूट्स देखिए कितने अच्छे से डेवलप हो रहा है फ्रेंड्स। और इसको भी मैंने इसी तरह से organic rooting harmone पे डिप करके लगाया था फ्रेंड्स। और इसको मैंने प्योर सैंड पे लगा रखा है। इस पर मैंने कोई कंपोस्ट नहीं डाला है। और ये देखिए वेस्ट कोल्ड ड्रिंक्स के बोतल को मैंने कट करके यहाँ पर और एक क्रोटोन लगा दिया है। ये भी ग्रो कर रहा है। इसके सूट्स देखिए। cutting को एक बार लगाने के बाद बिल्कुल ना हिलाए डुलाए फ्रेंड्स, नहीं तो cutting ख़राब हो सकता है। और ये सबको मैंने वेस्ट पॉली बैग पे लगा रखा है। ये भी क्रोटोन के ही cutting है। बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा है। rooting harmone लगाने के बाद, organic rooting harmone लगाने के बाद। ये देखिए, और ये है हरी सिंगार के cutting. ये देखिए, अगर आप इसके सूट्स देख पा रहे हो तो सब, सभी को मैंने प्योर सैंड पे लगा रखा है। ये देखिए, इसके सूट्स कितने अच्छे से डेवलप हो रहा है। ये देखिए, इसे भी मैंने वेस्ट पॉली बैग पे लगा रखा है फ्रेंड्स। और ये देखिए, इसे मैंने पॉट पे लगा रखा है कुछ कटिंग्स को। और इस पर मैंने लगाया है ये डबल चांदनी का कटिंग्स और कुछ अनार यानी कि पोमेग्रेनेट के cutting. इस पर मैंने ऊपर फंगिसाइड लगा रखा है। आप चाहो तो फंगिसाइड अप्लाई ना करो तो भी चलेगा फ्रेंड्स। मैंने बाकी cutting पर फंगिसाइड अप्लाई नहीं किया था, फिर भी अच्छे से ग्रो कर रहा है फ्रेंड्स।
चलिए अब मैं दिखाती हूँ आपको मेरे रोज़ेस के कटिंग्स किस तरह से ग्रो कर रहा है। देखिए ये बहुत अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है। ये सब बटन रोज़ है। इसको मैंने organic rooting harmone पर मैंने डिप करके लगाया था, जैसे कि मैंने आपके साथ शेयर किया। और ये सब बटन रोज़ के अलग अलग कलर्स हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है। मैंने इन सभी कटिंग्स को प्योर सैंड पे लगा रखा है फ्रेंड्स। और देखिए इसके रूट्स को अगर आप देख पा रहे हो तो ये विजिबल भी हो रहा है। ये देखिए ये वाइट कलर के ये रूट्स हैं। कुछ दिनों बाद मैं इसे पॉट में शिफ्ट कर दूंगी। देखिए कितने अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा है ये सब कटिंग्स। ये भी बटन रोज़ है। ये, ये रेड कलर की है। नेल पॉलिश से मैंने सभी डिस्पोज़ल पे कलर्स को मैंने लिख कर रखा है ताकि मैं बाद में भूल ना जाऊं। ये देखिए सभी कटिंग्स जो है बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा है। मानसून का सीज़न पे फ्रेंड्स आप कटिंग्स लगाएं तो और rooting harmone का इस्तेमाल करें, organic rooting harmone का, तो हंड्रेड परसेंट ग्रो कर।
तो फ्रेंड्स आप भी अपने घर में लगाए हुए एलोवेरा plant से organic rooting harmone तैयार करें और इस बरसात के मौसम में cutting के द्वारा एक से अनेक पौधा बनाएं। ओके फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही। Bye bye, take care.